Hello friends, welcome to my channel. और आज हम लेकर आए हैं बिल्कुल नई रेसिपी। लेकिन ये डिश फुल्ली वेज नहीं होने वाली है क्योंकि मेरे भाइयों को फरमाइश थी कि वो कुछ नॉन वेज खाएं, यानी कि चिकन खाएं। तो फ्रिज में चिकन था तो मम्मी ने सोचा कि हम इसमें ही ऐड कर देते हैं। और ये देखें रेसिपी जाती जा रही है। सबसे पहले हमने ली थी आधा किलो लौकी, जिसको हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया था और उसके बाद मिलाया है थोड़ा सा बेसन ताकि हम इसका पकौड़ा जैसा अच्छा सा बैटर बना लें। उसके बाद लिया नमक, थोड़ा सा इसमें ऐड कर दिया। फिर एक चम्मच लाल मिर्ची को भी हमने इसमें ऐड कर दिया, साथ ही है हल्दी और ज़ीरा भी। ये सब ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और तब तक मिक्स करते रहना है जब तक ये लौकी अच्छे से बेसन में मिक्स ना हो जाए। और पानी भी अभी नहीं डालेंगे क्योंकि लौकी के अंदर खुद ही पहले से बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो वो अच्छे से बेसन को अपने अंदर मिक्स कर लेगी खुद ही। तो पहले आप पानी ना डालें, पहले अच्छे से हाथ से वीडियो में जैसे दिख रहा है वैसे ही आप मिक्स करने की कोशिश करें। अगर पानी की ज़रूरत हो तो आप ऐड कर सकते हो, लेकिन देखें बिना पानी के ही ये मिक्स हो रही है। और ऐसे ही इसको मिक्स करके एक पकोड़े जैसा बैटर तैयार कर लेंगे। जैसे हम पकोड़ों का बैटर तैयार करते हैं तलने के लिए। ये कोफ्ते हैं लेकिन लगेंगे बिल्कुल पकोड़े जैसे। और देखें इसमें हमने हरी मिर्ची भी काट के डाल दी है। ये हमने ली थी चार हरी मिर्ची, जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया था और फिर मिक्स कर दिया। और इसमें हमें इसकी ग्रेवी बनाने के लिए चाहिए होंगी प्याज। प्याज को हमें रफली चॉप करके मिक्सर जार में डालना है। ये छोटे साइज़ की प्याज है तो हमें ज़्यादा प्याज चाहिए, लेकिन अगर आपकी मीडियम साइज़ की प्याज है तो दो से तीन या चार प्याज से भी आपका काम चल जाएगा। ये छोटे साइज़ की प्याज है तो बहुत ज़्यादा है, मतलब छः से आठ प्याज है यहाँ तकरीबन, और जिसे हम रफली चॉप कर रहे हैं मिक्सर जार के अंदर ही, क्योंकि इसे पीसना है तो इसीलिए बड़ा बड़ा ही इसको काट लेंगे और इसका एक अच्छा सा मिक्सर में पेस्ट बना लेंगे। आना है एक स्मूथ सा प्याज का पेस्ट, तो उसके लिए पानी की ज़रूरत है तो पानी डाल के एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और ये देखें तैयार है। साथ ही कढ़ाई को चढ़ा दिया है गैस पे, गैस भी ऑन कर दी और इसको कढ़ाई को गर्म होने देंगे। फिर जब ये कढ़ाई गर्म हो जाएगी अच्छे से तो इसमें हम ऑयल को ऐड कर देंगे पकौड़ों को तलने के लिए। और यहाँ पर हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे, जैसे हम नॉर्मली पकौड़ों को डीप फ्राई करते हैं। कहने को तो ये कोफ्ते हैं पर ये लगेंगे बिल्कुल आपको पकौड़ों की तरह ही। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं और ग्रेवी में डाल के भी खा सकते हैं। ये देखें तेल ऐड कर दिया है कढ़ाई में। और ये जो हमने मिक्स करी थी मिर्ची, इसको भी इस पूरे पेस्ट में अच्छे से मिला देंगे। पूरे पकोड़े के बैटर में हमने जो चार मिर्ची काटी थी वो सब मिक्स कर दी है ताकि हमें तलने में इजी हो। और ये देखें ऐसे आपको करना है।
अब क्या करना है कि जिस तरीके से हम पकौड़ों को तलते हैं, डीप फ्राई करते हैं, वैसे ही इन कोफ्तों को भी कढ़ाई में डाल के तो तलना है। तो देखें, सबसे पहले हमने कढ़ाई में डाल दिया kofta और ये तल रहा है अच्छे तरीके से। तो ऐसे ही करके सारे डाल देंगे। डालने के एकदम बाद ही हमें इन्हें नीचे से नहीं निकालना है क्योंकि ये चिपक जाएंगे कढ़ाई में। तो इसीलिए जब ये नीचे से अच्छे से ब्राउन हो जाएं, देख लें आप कि ब्राउन हो चुके हैं, तो तब इन्हें पलट दें और ऊपर से भी इनको अच्छे से सेक लें। जब ये दोनों तरफ से ब्राउन हो जाएंगे तब हम अपने फर्स्ट बैच को निकाल लेंगे। यही सिमिलर प्रोसेस हम उस बैटर के साथ भी करेंगे जो बच गया था। और ये देखें, हमारा फर्स्ट बैच बिल्कुल तैयार है, ऊपर नीचे से अच्छी तरीके से ब्राउन हो गया, अच्छा कलर आ गया इनके ऊपर और इस टाइम बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही थी इनमें से। तो आप सभी यही एक्सपीरियंस करेंगे अगर आप अपने घर में ये बनाएंगे। और हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिश कैसी लगी। और ये देखें, फ़र्स्ट बैच निकल रहा है और इसी तरह सेकंड बैच को भी एक एक करके पकौड़े तल लेंगे। ये बिल्कुल रेडी हैं फर्स्ट बैच के पकौड़े। बचे हुए बैटर के भी हमने ऐसे ही कोफ्तों को तल लेना है। और ये जो हमने प्याज को पीसा था उसमें हमने मिलानी है लहसुन अदरक का पेस्ट एक चम्मच और एक चम्मच है नमक, डेढ़ चम्मच है लाल मिर्ची पाउडर और साथ ही है हमारे पास हम हल्दी मिलाएंगे इसमें। तो आप अपने टेस्ट और कलर के अकॉर्डिंग, हमने तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी मिलाई है और आप अपने अकॉर्डिंग भी मिला सकते हैं। साथ ही यहाँ पर है एक चम्मच डेढ़ चम्मच है धनिया पाउडर और ये देखें यहाँ पर हमें मिलाना है गरम मसाला भी। तो जिसको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है वो थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ तकरीबन एक चम्मच के आसपास गरम मसाला है। सारे मसाले प्याज में मिला दिए हैं क्योंकि ये तैयारी हो रही है ग्रेवी की। और ग्रेवी के लिए हमने क्या करना है, सारे मसालों को अच्छे से तेल में ऐड करना है क्योंकि जो तेल बच गया था उसमें और तेल मिक्स कर दिया है और उसको गर्म करने के लिए छोड़ दिया था। और इसमें ज़ीरा भी हमने डाल दिया है, दो चम्मच ज़ीरा डाल के उसको अच्छे से तड़काना है जब तक वो अच्छे से पक ना जाए।
तेल को अच्छे से गर्म करना है। जब ये ज़्यादा तेज़ गर्म हो जाए तभी हमें उस प्याज के पेस्ट को इसमें मिक्स करना है धीरे धीरे करके, क्योंकि इसमें से अभी बहुत ज़्यादा छींटें उड़ेंगी, पर फिर भी हमें धीरे धीरे करके इसको अच्छे से मिक्स करना है, चलाते चलाते रहना है। और ये देखें, सारा मसाला मिक्स कर दिया तेल के अंदर और इस मसाले को हमें चलाते रहना है धीरे धीरे पकाना है। थोड़ी थोड़ी देर में मसाले को चला चला कर पकाना है। अगर हम इसको ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे तो ये नीचे से जल जाएगा, तो इसीलिए हमें इसे जलाना नहीं है और इसे तब तक पकाना है जब तक ये तेल ना छोड़ दे। और मैंने आपको बताया था कि ये वेजिटेरियन डिश नहीं होगी फुल्ली, इसमें हम नॉन वेज भी शामिल करेंगे। तो ये चिकन के पीसेस हैं 300 ग्राम जो हम इसमें डालने वाले हैं। और ये देखें, अब हल्का हल्का तेल भी ऊपर आ गया है, मसाले ने सारे तेल को तेल को छोड़ दिया है। तो अब बारी है हमें इसके अंदर चिकन को ऐड करने की, कि देखें मसाला पूरा अच्छे से पक गया है। इस मसाले ने अपना पूरा तेल छोड़ दिया है। तो अब बारी है चिकन को ऐड करने की। सारे पीसेस को हम धीरे धीरे करके इस ग्रेवी में ऐड ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ग्रेवी में चिकन को मिक्स मिक्स करने के बाद अब हमें इसे कुक करना है। तो इसे धीमी आंच पर ढक के पकाएंगे पाँच से दस मिनट तक। और ये देखिए हमारा छोटा सा किचन काउंटर है, यहीं पे हम सारा खाना पकाते हैं और आपके साथ वीडियो भी शेयर कर रहे हैं। आप इस डिश को ज़रूर बनाइएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये इसका टेस्ट कैसा लगा। अपनी फ़ीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ये देखना, ढक के हमने जब ढक्कन हटाया तो देखा कि अभी चिकन अच्छे से कुक नहीं हुआ है, तो इसे और पकाने की ज़रूरत है। अच्छे से इसको चला दिया है ताकि ये नीचे से बिल्कुल भी ना चिपके, जले ना बिल्कुल भी। और अभी आँच को थोड़ा सा हमने बढ़ा दिया है, यानी कि थोड़ा फुल की तरफ ही है इसकी स्पीड। और इसमें देखें पानी भी हमने ऐड कर दिया। पानी इसीलिए ऐड किया है क्योंकि ग्रेवी थोड़ी थिक हो गई थी, तो उसको थोड़ा लूज़ करने के लिए पानी ऐड किया और इससे ना चिकन भी अच्छे से कुक हो जाएगा। थोड़ा और पानी हमने ऐड कर दिया, जितना भी आपको ठीक लगे ग्रेवी का, तो आप उसी हिसाब से अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और हमें देखें अभी चिकन को भी पकाना है, तो इसीलिए हमने ज़्यादा पानी ऐड कर दिया है थोड़ा।
ये इधर लौकी के कोफ्ते भी पड़े हैं दूसरे साइड पर, जो कि जाएँगे इसके अंदर। और यहाँ फुल आंच पे पानी डालने के बाद इसको कढ़ाई को ढक दिया है और ये अच्छे से अंदर उबल उबल के पक जाएगा, चिकन अच्छे से गल जाएगा। तो देखें हमने इसे खोल भी लिया है और ये अच्छे से उबल उबल के पक रहा है अभी। एक बार और चला लेंगे बीच बीच में आपको ऐसे ही चलाते रहना है। अब ये इस स्टेज पर आ गया था ग्रेवी की जिसमें हम अपने पकौड़े डाल सकें, यानी कि लौकी के कोफ्ते। तो जो हमने तल के रखे हुए थे साइड में, अब वो भी हमने इसमें डाल दिए हैं और एक एक करके सभी को डाल देंगे। ये देखें, कढ़ाई में सारे लौकी के कोफ्ते डल चुके हैं और आंच भी अभी मीडियम ही है और इस ये पक रहे हैं। देखें पकते पकते इनमें उबाल आ गया है, फुल आंच पर है ये अभी। बस थोड़ा ही टाइम है कि बस ये पक ही गए हैं, देखें। और इसमें हमने गार्निशिंग के लिए डाल दिया है धनिया जो काट के रखा था साइड में, वो भी इस पर डाल दिया है। और ये है इसका फाइनल लुक। तो ये लास्ट में कुछ इस तरह के दिख रहे थे लौकी के kofte with chicken. और ये देखें प्लेटिंग के लिए हमने निकाल लिया है। ये देखें कितने अच्छे लग रहे हैं। आप भी इस तरह की डिश बनाइए और हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको इनका टेस्ट कैसा लगा, क्योंकि मुझे और मेरी फैमिली को तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगा था। और इन कोफ्तों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ रहा था क्योंकि हमने इसमें स्पाइसेस अच्छे से ऐड किए थे। स्पाइसेस का सभी का अच्छा टेस्ट आ रहा था। और इन लौकी के कोफ्तों के साथ खाने के लिए हमने रोटी भी बनाई है। तो ये रो, रोटी बनाने की तैयारी बिल्कुल स्टार्ट हो गई है और ये अम्मी रोटी बना रही हैं धीरे एक एक करके। और ये देखिए गर्मा गर्म रोटियां भी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। हमें तो बहुत अच्छी लगी थी। और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।